हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमें देखना है refraction of light by a prism. इसलिए मैंने व्हाइट बोर्ड ले लिया है, इसमें हमें वर्कआउट करके देखने से ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। प्रिज्म कैसा होता था, पिछले वीडियो में हमने डायग्राम एक इमेज भी देखी थी। प्रिज्म एक ट्रायंगल टाइप का होता है, इस तरह का एक ठीक ट्रायंगल बोल सकते हो प्रिज्म का। मान लो इस स्क्रीन के अंदर घुसा हुआ है थोड़ा सा मोटा, ये ट्रायंगल है। इस पर रिफ्रैक्शन कराना है अब हमें। रिफ्रैक्शन कराना है, कैसे कराएंगे? सबसे पहले तो एक इंसिडेंट रे लेनी होगी। हम्म, हाँ चलो मान लो यहाँ से एक ये इंसिडेंट रे आती है, एक इंसिडेंट रे यूं ले लो, ठीक है। ये पॉइंट ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया यहाँ पे, हम याद आ रहा है। अब भूल जाओ, थोड़ी देर के लिए भूल जाओ कि इधर में कुछ है, ये सारा पार्ट में जो भी है इसको भूल जाओ। सिर्फ और सिर्फ हमें अभी कंसीडर करना है कि ये हमारा एक रिफ्रैक्टिंग सरफेस है, है ना। एक तरफ मीडियम एयर है और ये अंदर का मीडियम ग्लास है। यहाँ पे रिफ्रैक्शन होगा इस पॉइंट पे। सबसे पहले पॉइंट पे रिफ्रैक्शन कराने के लिए हमें एक नॉर्मल चाहिए, नॉर्मल ड्रॉ कर दे। इस पॉइंट पे नॉर्मल कुछ इस तरह से ले लो, मान लो ये नॉर्मल है। तो हमारे पास ये इंसिडेंट एंगल ऑफ इंसिडेंस तो आ गया है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है। ये रे का भी नाम कुछ दे देते हैं क्योंकि अभी बहुत सारी रेस होने वाली है। पी, इस पॉइंट को क्या नाम दे दिया जाए, चलो आ क्यू नाम दे देते हैं, क्यू। तो अब रिफ्रैक्शन के बाद लाइट किस तरफ बेंड करेगी, यहाँ पे जब रिफ्रैक्शन कराएंगे हम लोग तो एंगल आई और एंगल are, याद आ रहा है ना, एंगल आई होता था इंसिडेंट एंगल, एंगल are होता था रिफ्रैक्टिव एंगल। तो एंगल आई और एंगल are में क्या रिलेशन होगा, या बेंड टुवर्ड्स the normal होगा या अवे फ्रॉम the normal होगा। ग्लास की डेंसिटी हाई है एज कंपेयर टू एयर, तो ये टुवर्ड्स the normal bend होगा कुछ इस तरह से, टुवर्ड्स the normal कुछ इस तरीके से।
होगा। और फिर जब ये लाइट यहाँ पे पहुंच जाएगी तो इसको फिर से एक रिफ्रैक्टिंग सरफेस मिल जाएगा। इस बीच में लाइट इस डायरेक्शन में ट्रैवल करेगी, ये एंगल जो हमारा है एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होगा पहले पॉइंट पे। फिर इसको मिल गया है दूसरा रिफ्रैक्टिंग सरफेस, यहाँ पे फिर से एक नॉर्मल ड्रॉ कर देते हैं, बिना नॉर्मल के तो कुछ होगा नहीं काम, ये नॉर्मल है। अब यहाँ पे लाइट किधर से किधर जा रही है, लाइट अब ग्लास के अंदर है और बाहर निकल रही है, एयर में चली जाएगी, है ना। लाइट तभी ग्लास के अंदर है, अब बाहर निकलना है। तो सबसे पहले तो हम लोग इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस बना लेते हैं। एंगल ऑफ इंसिडेंस हमारा यह वाला होगा, है ना, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा। और एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होगा, बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल या away from the normal? Bend away from the normal होना है, <clears throat> bend away from the normal होना है। रेयरर मीडियम में लाइट जा रही है तो bend away from the normal होना है, मतलब जो सीधा पाथ था ये इस तरह से जो सीधा होता पाथ, इससे थोड़ा सा दूर की तरफ चले जाना, इस तरफ आ जाना है ना, अवे फ्रॉम द नॉर्मल. ये सीधा सीधा लाइट इस तरह से जाती है अगर मीडियम नहीं होता तो। यदि यहाँ पे कोई मीडियम नहीं मिला होता तो लाइट सीधे इस तरफ जाती। तो ठीक लाइन ले लेता हूँ मैं। यहाँ पे अगर ये रिफ्रैक्टिंग सरफेस नहीं होता तो लाइट इस तरह से निकल जाती सीधी, लेकिन अब इसको अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाना है तो इस तरफ चली जाएगी, ठीक है। तो ये लाइट हमारी निकल गई। पी क्यू, चलो इस पॉइंट को आर दे देते हैं, इस पॉइंट को मान लो आर और इस पॉइंट को मान लो एस। और ये एंगल जो होता है, ये एंगल देखो एक बार रिफ्रैक्शन इस पॉइंट पे हो चुका है, इस पॉइंट पे एक रिफ्रैक्शन हो चुका है और इस पॉइंट पे एक और रिफ्रैक्शन हो चुका है। तो ये एंगल जो निकलता है ना, इमर्जेंट एंगल इसको बोलते हैं ई। ये इमर्जेंट एंगल जो आया है दो रिफ्रैक्शन के बाद आता है। समझ में आ रही है बात? तो लाइट का पाथ किस तरह का बना, प्रिज्म के थ्रू से जब लाइट पास कर गई प्रिज्म के अंदर से, तो इस तरह से पहले इधर जा रही थी, फिर यहाँ पे थोड़ा सा बेंड हुआ और फिर यहाँ थोड़ा सा बेंड हुआ और फिर थोड़ा सा और बेंड हो गया, इधर घूम गई लाइट, घूम गई। यही हुआ ना लाइट। अगर लाइट का पाथ इसमें देखें, लाइट यहाँ से चल रही है, फिर यहाँ आई है, मतलब यहाँ पे एक बार बेंड हुआ टुवर्ड्स द नॉर्मल, फिर बेंड हुआ अवे फ्रॉम द नॉर्मल और इधर घूम गई है। क्या हो गया, ग्लास स्लैब में लाइट थोड़ा सा डिस्प्लेस हो जा रही थी। ग्लास स्लैब में किस तरह से बनता था इमेज हमारा, ये यदि ग्लास स्लैब लेते थे तो इसमें लाइट यूं गई, बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल इस तरह से, और फिर bend away from the normal इस तरह से। तो यहाँ पे लाइट थोड़ा सा डिस्प्लेस हो जा रही थी, है ना, ये बीच में थोड़ा सा गैप बन जा रहा है इस तरह से, लेकिन डायरेक्शन सेम था। और इस केस में पूरा डायरेक्शन ही घूम गया है। इस केस में पहले इधर जा रही थी, फिर यूं घूम गई, फिर यह घूम गई। पूरे प्रोसेस में क्या क्या हुआ समझ में आ रहा है? एक बार फिर से इसी सेम डायग्राम को बनाते हैं, अब बताओगे कैसे कैसे हो रहा है। एक प्रिज्म ले लो पहले, ये ले लो प्रिज्म, इसमें एक इंसिडेंट रे बना दो अब यूं, इंसिडेंट रे, इसको बेंड करना है टूवर्ड्स द नॉर्मल इस तरह से, और अब इस सरफेस पे फिर से जाना है अवे फ्रॉम द नॉर्मल. क्यों हो रहा है? नॉर्मल बना के चेक करो। नॉर्मल चलो दूसरे कलर से मैं बना देता हूँ, येलो से मार्क करते हैं। जगह पे आ जाओ नॉर्मल, क्या हुआ, यहाँ पे नॉर्मल बना और इस पॉइंट पे you normal बना, ठीक है। दिख रहा है अब ये एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पर था, ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन था, टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड हुआ है, और यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पे है, रिफ्रैक्शन यहाँ पे है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल यहाँ पे बेंड हुआ है। बात समझ में आ रही है? ऐसा होता है प्रिज्म में। अगर लेबल कर दें सभी रेस को, अगर नाम दे दें ये पी क्यू आर एस, ये angle I, angle of incidence, इसको आर वन ले लो, फर्स्ट एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, और इसको क्या लेना होगा आई टू, ये दूसरा क्या होगा एंगल ऑफ इमरजेंस।
ठीक है। तो ये जो पूरा का पूरा कैलकुलेशन किया हमने, इसमें इस एंगल का एक इंपॉर्टेंट रोल है ना। ये एंगल कौन सा था, इसी से तो डिसाइड होगा कि ये नॉर्मल कहाँ पे थी, किधर बेंड होगा, कैसे होगा। तो ये एंगल जो है ना, इसको बोलते हैं angle of prism, angle of prism. यह होता है ग्लास स्लैब नहीं, ग्लास प्रिज्म से रिफ्रैक्शन। समझ में आया? कर सकते हो उसको खुद भी लैब में, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। सेम कॉन्सेप्ट है जो पहले यूज करते आए हम लोग, कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं लगा है, बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट है, लेकिन रिजल्ट कुछ अजीब सा आ गया, एकदम नया रिजल्ट आ गया है। तो इस प्रिज्म की एक और खास बात होती है, प्रिज्म की नहीं, नॉर्मल किसी भी मटेरियल की, रेनबो के कलर्स पता है? रेनबो कितने कलर्स होते हैं? Violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red होता है ऐसा। शॉर्ट में बोलते हैं V I B G Y O R. पता है रेनबो में इतने लाइट्स होती है, इतने कलर्स होते हैं, सारे कलर्स कहाँ से आते हैं? व्हाइट लाइट जो होती है, सनलाइट जो होती है, सनलाइट में ये सारे के सारे कलर्स रहते हैं और सब मिक्स होकर के हमें व्हाइट दिखते हैं। रेनबो में सारे कलर्स अलग हो जाते हैं। पता है ना, ये पता है how does a rainbow form? Rainbow आकाश में क्यों दिखता है बादल, बारिश के बाद? जो व्हाइट लाइट होती है वो अलग अलग कंपोनेंट्स में बिखर जाती है। तो ये इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे ये है कि यहाँ पे जो प्रिज्म में या कहीं पे भी जब रिफ्रैक्शन जहां भी होता है, रिफ्रैक्शन जब भी होगा, रिफ्रैक्शन में हमें एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की जरूरत होती है या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं, है ना। ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है, जैसे जैसे लाइट का कलर चेंज होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज होते जाता है। जैसे जैसे लाइट का कलर चेंज हो रहा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज हो जाएगा। जैसे सेम प्रिज्म की अगर बात करें, डिस्पर्सन हम लोग देखेंगे अभी यहाँ पे टॉपिक लिखा हुआ है ही, यही प्रिज्म अगर फिर से कंसिडर करो, मान लो पहले इस पे रेड लाइट फॉल करती है, रेड लाइट यहां से यूं जाएगी, बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल, और फिर अवे फ्रॉम द नॉर्मल इस तरह से हो जाएगा। वहीं यदि इसमें रेड की जगह पे ग्रीन लाइट को इंसिडेंट कराते हैं, देखो साइड में मैं बनाता हूं बगल में, ग्रीन लाइट यदि इसके ऊपर इंसिडेंट होती है, बेंड टुवर्ड्स द नॉर्मल होगा फिर से यूं, और फिर bend away from the normal हो जाएगा यूं। तो ये दोनों लाइट्स पैरेलल नहीं निकलेगी। यहाँ पे मैंने पैरेलल इंसिडेंट किया था, इंसिडेंट पैरेलल किया था, लेकिन एमर्जेंट रे पैरेलल नहीं होगी। क्यों? क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदल जाता है। जैसे ही लाइट का कलर चेंज हुआ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदल जाता है। मतलब यह है कि एंगल आई, एंगल आई सेम है, angle I divide by angle R जो हमने निकाला था रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये एक पर्टिकुलर लाइट कलर के लिए फिक्स होता है। जैसे ही लाइट का कलर चेंज हुआ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदल जाता है। तो व्हाइट लाइट, रेड लाइट में जितना एंगल चेंज होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस सेम रखते हैं हम लोग, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पे बिल्कुल सेम है, कोई चेंज नहीं कर रहे हैं। एंगल ऑफ आई यदि सेम रखते हैं, refractive angle, angle of refraction बदलते जाएगा, जैसे जैसे कलर बदलेगा उसका एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बदल जाएगा, और फिर दूसरे पॉइंट पे फिर से एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बदल जाएगा। तो हमने यह भी बात की कि व्हाइट लाइट में सारे कलर्स अलग अलग रहते हैं, सभी एक साथ पास करते हैं, सभी कलर्स का मिक्सचर होता है व्हाइट लाइट में। तो यदि व्हाइट लाइट को इस प्रिज्म से रिफ्रैक्ट कराया जाए, प्रिज्म है हमारे पास ये, इसमें इंसिडेंट व्हाइट लाइट है, तो मैं ब्लैक, ब्लैक कलर से ड्रॉ करता हूँ व्हाइट को। व्हाइट लाइट इस पे इंसिडेंट है इस तरह से, ठीक है। अब सात कलर हैं, सात कलर हैं, इसमें जो रेड आएगा रिफ्रैक्ट होने के बाद यहाँ से रेड कुछ इस तरह से निकला मान लो। दूसरा कलर जो आएगा ना ब्लू, ब्लू थोड़ा सा ज्यादा रिफ्रैक्ट हो जाएगा, इस तरह से आएगा, इसके हल्का सा नीचे आएगा, यहाँ पे बहुत हल्का सा नीचे आएगा यूं।
और इंडिगो जो रहता है कलर, इंडिगो मेरे पास इस कलर में है नहीं लिस्ट, वो थोड़ा सा और रिफ्रैक्ट हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और फिर यहाँ पे जब रिफ्रैक्शन होगा तो ये ज्यादा रिफ्रैक्ट हो गया, ब्लू थोड़ा सा कम रिफ्रैक्ट होगा इस तरीके से, और रेड जो है यह इससे भी कम रिफ्रैक्ट होगा। तो यदि यहाँ पे एक स्क्रीन लगा दिया जाए इस तरीके से, तो यहाँ पे अलग-अलग कलर्स दिखने लग जाते हैं। ये तो मिटा दो, स्क्रीन के पीछे कुछ पास नहीं हो पाएगा। इस स्क्रीन पे अलग-अलग कलर्स दिखते हैं। क्या हो रहा है, कुछ इस तरह का इमेज बन जाता है। व्हाइट लाइट जिसमें सात कलर्स थे, violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, सातों कलर जो थे एक साथ यहाँ पे आए और रिफ्रैक्शन सभी कलर का अलग-अलग हुआ। तो देखो हल्का हल्का अंदर में चेंज होने लग गया, और फिर जब बाहर निकले तो और थोड़ा सा चेंज हुआ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। तो फाइनली एक स्क्रीन पे सातों कलर अलग-अलग हमें मिल जाते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं Dispersion of Light. जो पॉलीक्रोमेटिक लाइट मतलब व्हाइट लाइट होती है, मिक्सचर बहुत सारे वेवलेंथ्स का, और मोनोक्रोमेटिक मतलब सारे लाइट अलग-अलग हो गए, अलग-अलग कलर्स के लाइट अलग हो गए। तो व्हाइट लाइट जब प्रिज्म के ऊपर जाती है तो ये अलग-अलग कलर्स इस तरह से बन जाते हैं। इंटरेस्टिंग, मजा आएगा करने में लैब में। इस एक्सरसाइज को जरूर करना है लैब में जाकर के। ये एक एक्सपेरिमेंट है जो प्रूव करता है कि सेम व्हाइट लाइट में ही इतने सारे कलर्स होते हैं। नहीं तो ऐसे क्यों मानोगे, मैं बोल रहा हूं इसलिए तो नहीं मानना है। व्हाइट लाइट में मैं बोल रहा हूं कि सात कलर्स होते हैं, क्यों मानोगे ये? क्योंकि इस एक्सपेरिमेंट में ये प्रूव होता है कि व्हाइट लाइट में इतने सारे कलर्स हैं, हम लोग सबको अलग-अलग करके देख सकते हैं। तो डिस्पर्सन मतलब, डिस्पर्सन वर्ड का मतलब यही है कि सबको डिस्पर्स कर दिया, सबको अलग-अलग कर दिया, जो मिक्सचर था उसको टोटल को अलग कर दिया। ओके ओके, इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं, अगले वीडियो में और बातें करेंगे हम लोग इसके बारे में। तब तक के लिए बाय बाय।